यहां पे दो वर्ड है बच्चे, एक वर्ड है लिस्ट, ठीक है, और एक वर्ड है और else. ये इतना इंपॉर्टेंट है और इतने क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। आप पेपर पलट के देखना कि Lest से और और else से, बस इसके शर्त जानो कि Lest के बाद हमेशा शुड आता है और और else के बाद विल या वुड या शैल आ सकता है। इन दोनों का जो हिंदी होता है बच्चे वो होता है कहीं ऐसा ना हो कि, कहीं ऐसा ना हो कि। तो should, Lest के साथ शुड आना और else के बाद will, would या शैल आना। अब यहां पे देखना यह है कि इससे क्वेश्चन कैसे कैसे पूछते हैं। तो यहां पे जाना ये पहले आप सुन लो ओरली, फिर बोर्ड पर लिख दूंगा। जैसे हमने बोला कि he works hard, he works hard, ठीक है। अब ही वर्क्स हार्ड, अब दे दिया वर्ड लिस्ट और लिस्ट के साथ लगा दिया विल, गलती हुआ ना। लगा दिया और else, लगा दिया शुड, गलत हुआ ना। मतलब जो जहां है होना वही है, फर्क ये है कि दोनों का हिंदी है, कहीं ऐसा ना हो कि। तो पहले इसका स्ट्रक्चर को देखो, फिर मैं एग्जाम्पल दिखाता हूं। तो सबसे पहले लगाना सब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस वर्ब या अदर वर्ड। अब अगर सब्जेक्ट ना भी हो तो काम चल जाएगा वर्ब से और अदर वर्ड से। यहां पे दो वर्ड आएगा, ध्यान देना बच्चे, एक वर्ड में लगाया Lest और एक वर्ड लगाया और else, ठीक है। इन दोनों के बाद लगाया हमने सब्जेक्ट। ऐसा कर लो कि lest plus subject plus should plus V one plus other word, और और else में करा सब्जेक्ट प्लस विल या फिर would plus V one plus other word, ठीक है बच्चे, ठीक है बालक, इस तरह से काम करते हैं हम लोग। अब यहां पे जानना यह है, जैसे हमने कहा कि कठिन परिश्रम करता है, हम एग्जाम्पल दिखा दो गौर से, he works hard, he works hard, ठीक है बच्चे। अब यहां पे वर्ड Lest भी आ सकता है और else भी, तो हमें लगा यहां पे lest, he works hard lest. अब Lest के बाद तुम कुछ भी लगा दो, वह कठिन परिश्रम करता है ताकि वो फेल ना हो सके, कहीं ऐसा ना हो कि फेल कर जाए, तो Lest के साथ तुम लगा सकते हो यहां पे Lest ही शुड फेल। तो कठिन परिश्रम करता है ताकि फेल ना हो सके। तो एक चीज और ध्यान रखना बच्चे कि इन दोनों शब्दों के साथ नो not, never का प्रयोग नहीं करते हैं। यह एक नेगेटिव वर्ड है, समझ पा रहे हो? यानी Lest और और else एक नेगेटिव वर्ड है, इसके साथ नो, नॉट, नेवर का प्रयोग नहीं करेंगे। एग्जाम में क्या पूछेगा तुम्हें, बोलेगा जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो कि शाम हो जाए, जल्दी करो, hurry up, hurry up lest it should not be evening. हो गया गलती, तो शुड नॉट नहीं होगा, इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं होगा। जल्दी करो, hurry up lest it should be evening, ठीक है। जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो ट्रेन छूट जाए, hurry up और else you will miss the train. तो hurry up you, hurry up के बाद और else you will miss the train, यानी वी वन का मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो हमने कहा hurry up और else you will miss the train, जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो कि ट्रेन छूट जाए। तो इस तरह से हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं और काम कर सकते हैं। तो Lest और और else ये दो वर्ड एग्जाम में बहुत सारे पूछे जाते हैं और आप इसको डे टू डे बोलचाल की भाषा में प्रयोग कर सकते हैं। आप जैसे चाहें राइटिंग स्किल्स में यूज कर सकते हैं, है ना, कि जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो शाम हो जाए, भागो कहीं ऐसा ना हो पुलिस पकड़ ले, भागो, run away lest you should catch the police, run away और else you will catch the police. इस तरह से हम इसको बना सकते हैं। ठीक है बच्चे, तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.